Hello everyone, आज के वीडियो में हम ये देखेंगे कि कैसे अगर आपका एक वीडियो है या आपके बहुत सारे वीडियो है जिसके उपर आप जो क्लिप करके ऑप्शियन यूट्यूब ने नया इंट्रेड्यूस किया है उसे disable करना चाहते है तो कैसे कर सकते हैं ये disable या enable करना चाहते है कि कोई आपके वीडियो को clip कर सके और use कर सके तो ये भी कैसे enable कर सकते हैं वो हम देखते हैं तो ये करने के लिए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो clip है वो work कैसे करता है यहां पर मैं click करूंगा video पर यह video मेरा YouTube पर आ गया और यहां पर देखेंगे तो clip करके option है जिस पर अगर आप click करेंगे तो वो पूछेगा कि जो clip करना है आपको वो कौनसे time से कौनसे time तक clip करना है और फिर आप इसे share भी कर पाएंगे तो यह जो clip option है यह आप disable करना चाहते ह अगर तो कैसे disable कर सकते है वो हम देखते हैं तो यहां पर यूटिब के channel पर आपके चले जाएए अभी यह जो clip option है यह सभी video के लिए आपको disable करना है तो कैसे करेंगे देखते तो मैं YouTube पर चला गया यहां पर मैं settings में आ गया Settings में आने के बाद में यहां पर आपको चैनल में जाना है चैनल में आने के बाद में यहां पर Advanced Settings में जाना है और Advanced Settings में जैसे ही आप आएंगे पहले Channel पर चैनल पर Click करेंगे फिर Advanced Setting पर फिर यहां पर एक option है और, clip करके तो यह Allowed है, Allow Viewers to to clip my content, ऐसा लिखा हुआ है, इसे मैं deselect करता हूँ, और save करता हूँ, मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरा जो content है, वो दूसरे जो viewers है, वो clip कर पाए और use कर पाए, तो मैंने इसे save कर दिया, अब save करने के बाद, वापस इस पर मैं जाता हूँ, और यहाँ पे refresh मारता हूँ, देखते हैं कि वैसा होता है क्या, जो clip वाला button है, वो enable है क्या, तो देखिए, यहाँ पे clip वाला जो button था, वो निकल गया यहाँ से, तो जो clip button था, वो नहीं आ रहा है, इसके पहले आ रहा था, क्यों आ रहा था, क्योंकि clip का जो option था, वो enable था, अभी क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि मैंने clip का जो option है, वो disable कर दिया हर एक वीडियो के लिए मेरे channel पे, तो अगर ऐसे interesting वीडियो, social media और digital marketing regarding और भी आप देखना चाहते हैं, तो आप हमारे channel को जरूर subscribe करें, और हमें support करें, thank you.